Hello everyone, welcome to our YouTube preparation channel. दोस्तों मैं रुबेल और मैं आज आप सबके सामने बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ। UDISE प्लस में जाके आप लोग कैसे आ, जो स्कूल का dropbox है वो क्लियर कर सकोगे। सो मैं भी एक स्कूल टीचर हूँ और बहुत सारे आ, कह सकते हैं टीचर्स का ये क्वेरी था कि कैसे वो यूडाइस में जाके मतलब dropbox क्लियर करेंगे। सो, उनके रिगार्डिंग आज ये वीडियो लेके आया हूँ। सो, इससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा सबको और आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि इसका हेल्प सबको मिले और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सो, देखो आप लोग गूगल पे जाके UDISE plus dot G O V dot in ये मतलब आप लोग लिखना। उसके बाद देखो आप क्लिक करना, क्लिक करने के बाद ये इंटरफेस आएगा। देखो UDISE प्लस, उसके बाद देखो log in for all modules, देखो log in for school directory, user management, profile and facilities, teacher module, इधर देखो स्टूडेंट मॉड्यूल। सो इसमें सिलेक्ट स्टेट आप लोग करोगे। तो देखो जैसे हम असम से तो असम स्टेट सिलेक्ट करेंगे। सो असम में क्लिक करने के बाद, सिलेक्ट करने के बाद देखो गो पे क्लिक करना। क्लिक करने के बाद देखो ये इंटरफेस आएगा। और देखो अगर आप लोग मोबाइल पे कर रहे हो तो देखो इस पे जाके डेस्कटॉप साइट ये सिलेक्ट कर लेना। तो मैं भी कर रहा हूँ वैसे, तो इससे मतलब सब इंटरफेस खुल के आएगा। सो उसके बाद डेस्कटॉप साइट पे हम लोगों ने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखो 2023-24 ये आया, तो इस पर आप लोग क्लिक करोगे। और ऑलरेडी देखो मेरा मतलब कह सकते हैं इसमें लॉगिन था इसलिए मतलब खुल गया, लेकिन अगर आपका लॉगिन नहीं होता है तो आप लोग लॉगिन आईडी या पासवर्ड करके उसके बाद आप लोग क्लिक करना। क्लिक करने के बाद क्या होगा, ये इंटरफेस आएगा। उसके बाद मैं इधर देखो ये आया, तो इसको हम लोगों ने क्लोज कर लिया। क्लोज करने के बाद देखो इसमें सब कुछ है, कितने देखो क्लास वन पे कितने स्टूडेंट है, बॉयज़ गर्ल्स ये सब दिया हुआ है। तो मेरा जो कह सकते हैं क्लास एट तक स्टूडेंट है, सो पूरा ये सब दिया हुआ है। उसके बाद देखो आप लोग इस साइड पे देखो लेफ्ट साइड पे school dashboard, school profile, list of all student, section management, class and section shift ये सब है, या प्रोग्रेशन एक्टिविटी ये सब है। सो आप लोग कहाँ पे क्लिक करोगे, list of all student. So इसमें क्लिक करने के बाद देखो आ, देखो तीन चीज आएगा, एक्टिव स्टूडेंट, dropbox स्टूडेंट या इनएक्टिव स्टूडेंट। सो इस पे आप लोग dropbox स्टूडेंट पे क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद देखो ये इंटरफेस आ रहा है। सो थोड़ा सा वेट कर लो। उसके बाद ये आया, तो इसमें देखो हमारे स्कूल पे कितने मतलब कह सकते हैं टोटल 171 कह सकते हैं इसमें dropbox पे है। सो हम लोग इसमें जो जो कह सकते हैं जिस रीजन से मतलब dropbox पे है वो सिलेक्ट करेंगे। तो उसके बाद देखो ये एक स्टूडेंट का नाम है जैसे आयान हुसैन करके, तो उसका मतलब सब कुछ है, जैसे पेन नंबर या बाकी जो जो इन्फॉर्मेशन है, फादर्स नेम, मदर्स नेम सब कुछ है। उसके बाद सब, पास में देखो आप लोग जो लास्ट पे देखो अपडेट dropbox स्टेटस। सो इस पे आप लोग do you want to changes the Dropbox status इस पे क्लिक करोगे, सिलेक्ट करोगे। सिलेक्ट करने के बाद ये अपडेट ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद देखो नीचे ऑप्शन है स्टूडेंट स्टेटस। सो अकॉर्डिंग मतलब स्टूडेंट का जिस हिसाब से मतलब कह सकते हैं जो स्टेटस है वो आप लोग सिलेक्ट कर लोगे। जैसे मार्क इनएक्टिव पहला है, इस पर अगर क्लिक करोगे तो नीचे देखो रिमार्क्स भी आएगा।
डुप्लीकेट एंट्री, रॉन्ग एंट्री या ड्यू टू डेथ। सो जो भी हो वैसे हिसाब से आप लोग कर सकते हो। उसके बाद देखो, आ, देखो मैं फिर से ऊपर जा रहा हूँ। उसके बाद देखो मार्क इनएक्टिव ये हो गया। उसके बाद देखो left school with TC currently marked drop out, मतलब स्कूल कह सकते हैं टीसी लेके मतलब चला गया, लेकिन अभी क्या है कोई भी स्कूल में पढ़ नहीं रहा है, इस पर क्लिक कर सकते हो। क्लिक करने के बाद देखो इधर स्टेटस देखो आ, ये तो आ गया। उसके बाद देखो ये रिमार्क्स पे आएगा, किस लिए गया, economic reason, employment, student absent या ऑर्फन, जो भी है इस स्टूडेंट के रिगार्डिंग या आपके स्टूडेंट के रिगार्डिंग, तो आप लोग वो सिलेक्ट कर सकते हो। सो इस हिसाब से देखो जो स्टेटस है इसमें देखो ये चार चीज़ें हैं। देखो left school with TC non drop out, या left school without TC non drop out, left school with TC currently mark drop out. So आपका जो भी रीज़न है उस रीज़न से आप लोग फिल करना, जैसे मैंने मार्क इनएक्टिव कर दिया। चलो इसमें आ, समझ लो ये डुप्लीकेट एंट्री हुआ, तो इसमें डुप्लीकेट एंट्री दे दिया, उसके बाद अपडेट कर दिया, तो ये इसका जो है वो क्लियर हो जाएगा। सो, ऐसा ही है। और देखो जितना भी मतलब कह सकते हैं जो स्टूडेंट है उनका मतलब ऐसे जाएगा। देखो रंजन सावताल करके सबका मतलब आप लोग सिलेक्ट करके इसका रीज़न देखे, अप्रोप्रिएट रीज़न देखे वो आप लोग अपडेट कर देना, उसके बाद dropbox क्लियर हो जाएगा। सो, देखो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और किसी को कुछ भी प्रॉब्लम हो रिगार्डिंग दिस आप लोग कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हो या मुझे डायरेक्टली व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine one zero one four six seven six five three. Thank you so much.